अरुनाचल प्रदेश की जहाँ पर अरुनाचल प्रदेश के तबांग इलाके में भारत और चिनी सेनिकों के बीच में जड़ब को लेकर रक्षा मंतरी राजनात सिंग ने लोकस सभा में बयान दिया है राजनात सिंग ने कहा कि 9 दिसंबर 2022 को पी एले टुप्स में तबांग में एल इसी का उलंगन के नियम तोड़े थे भारतिय सेरा ने पी एल एको अतिकरमर सुरो का उन्हों पोश्ट पर जाने के लिए मजबूर कर दिया रक्षा मंतरी ने कहा कि इस घटना में दोनों और से कुछे सैनिकों को चोटें भी आई है हमारे किसी भी सैनिक की ना तो मनत्ती हुई है और ना है कोई गंभी रूप्स घायल हुआ है समय से हमने हस्तक्षिप किया इसके बज़र से चीनी सैनिक के बापाश लोट गए इसके बाद लोकल कमांडर ने 11 दिसंबर को इस पूरे मसलिकों को लेकर बैठक की और चीन को ऐसे एक्षन के लिए मना किया है और शान्ती बना रखने को कहा है नव दिसंबर 2022 को प्रियले ट्रुप्स ने तमांड सेक्टर के यांसे एरिया में लाइन आफ एक्षिल कंट्रोल पर अच्करमण कर इस्टेटस को को एक तरफा बदलने का प्रयास किया चाइनाज के इस प्रयास का हमारी सेना ने जढ़ता के साथ सामना किया है जख्षमोदे और इस फेसाप में हाथा पाई भी हुई है भारती सेना ने भादूरी से पियले को हमारी टेर्टरी में अच्करमण करने से रोका और उन्हें उनकी पोस्ट पर वापस जाने के लिए मजबूर कर दिया ध्यक्षमोदे इस जड़प में दोनों और के कुछ साइनिकों को चोटे भी आई है और मैं इस सदन को आउगत कराना शाहता हूँ कि हमारे किसी भी साइनिक की नो तो मृत्य हुई है और नो ही कोई गंभेर रूप से घायल हुआ है इंडियन मलेट्री कमांडर्स के टाइमली इंटर्वेंशन के कारण पिले सोल्जर्स अपनी लोकेशन पर वापस चले गया जक्षमोदे और इस घटना के पश्चाथ एरिया के लोकल कमांडर ने 11 दिसंबर 2020 को अपने चाइनी ताउंटर्वाज के साथ अस्थापिद व्योस्था के तहक एक फ्लैग मिटिंग की और इस घटना पर चर्चा की चीनी प्रक्ष को इस तरह के एक्संस के लिए मना किया गया और शीमा पर शांती बनाए रखने के लिए कहा गया इस मुद्धे को चीनी प्रक्ष के साथ कूटनीती का स्थर पर भी उठाया गया है अध्यक्ष महोदे मैं इस सदन को आस्थस करना चाहता हूं कि हमारी सेनाएं हमारी भावमिक अखंडता को सुरक्षित करने के लिए पूरी तरह से प्रतिबद हैं और इसके खिलाफ और औ हमारी सेनाओं की वीरता और साहस को एक सर से समर्थन देगा और अध्यक्ष महोदे मैं पूरी तरह से आसथ हूं कि यह संसद बिना किसी संसय के भारत की सेना की छमता सौर पराक्रम वा प्रचबद्धता का भी अभिनंदन करेगा